आज की दुनिया में कौन किसी दूसरे के लिए जॉब करना चाहता है? हर इंसान अपना खुद का BUSINESS ओपन करना चाहता है। बट क्या आपको पता है कि दुनिया के 80 परसेंट BUSINESS पहले 18 महीनों में ही फेल होकर बंद हो जाते हैं? इतनी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल होने के बावजूद भी क्यों इतने सारे BUSINESS फेल होकर बंद हो जाते हैं? इन सब के सवाल आज आपको इस वीडियो में मिलेंगे। आज हम MICHAEL E. GERBER के द्वारा लिखी गई किताब THE E-MYTH REVISITED से BUSINESS के कुछ ऐसे अमेजिंग लेसन सीखेंगे जो हमें ये बताएंगे कि क्यों ऑलमोस्ट अस्सी परसेंट BUSINESS फेल हो जाते हैं और उसके लिए हमें क्या करना चाहिए और किस तरह हम एक मैकडोनल्ड स्टारबक्स जैसा सिस्टम डिपेंडेंट BUSINESS क्रिएट कर सकते हैं, जो इस बुक का सबसे इंपॉर्टेंट लेसन है। तो अगर आप भी कोई BUSINESS ओपन करना चाहते हैं, और वो चाहे छोटा से छोटा BUSINESS हो या फिर बड़े से बड़ा, यह वीडियो आपके लिए लाइफ चेंजिंग होने वाला है। इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखना बहुत ही जरूरी है, ताकि आप BUSINESS की इन बारीकियों को समझे और जो बाकी लोग गलतियां करते हैं उन्हें करने से बचे। सो लेट्स बिगिन. बहुत से लोगों को लगता है कि जो लोग BUSINESS स्टार्ट करते हैं वो एंटरप्रेन्योर होते हैं, उन्हें बचपन से ही BUSINESS कैसे करना है वो सब सीखा होगा, बट ये गलत है। एक्चुअल में जो लोग BUSINESS स्टार्ट करते हैं वो पहले दूसरे लोगों के लिए जॉब किया करते हैं, फिर अचानक से उन्हें एक दिन लगता है कि उन्हें BUSINESS स्टार्ट करना है और वो लोग BUSINESS स्टार्ट करते हैं और फेल हो जाते हैं। इसके पीछे का एक्चुअल रीजन क्या है, चलिए इसे एक एग्जांपल से समझते हैं। यह है डेविड। यह एक रेस्टोरेंट में बर्गर बनाने का काम करता है और इसके बनाए हुए बर्गर लोगों को काफी पसंद आते हैं, बट उसके काम की सारी वाहवाही उसका रेस्टोरेंट का मैनेजर ले जाता है। इस बात से डेविड हमेशा दुखी रहता है और सोचता है कि सारा काम मैं करता हूँ, अच्छे टेस्टी बर्गर मैं बनाता हूँ और सारी तारीफ मेरे बॉस को मिल जाती है, मेरे काम को तो कोई एक्नोलॉजी नहीं करता है। और एक दिन उसे एंटरप्रेन्योर बनने का भूत सवार होता है और वो जॉब छोड़कर अपना खुद का रेस्टोरेंट खोलने की सोचता है। वो बैंक से लोन लेता है और अपना खुद का रेस्टोरेंट खोल लेता है। तो स्टार्टिंग में वहां पर कुछ ही लोग आते थे और वो सारे काम खुद संभालता था। फिर उसने मार्केटिंग करके अपने BUSINESS को धीरे धीरे बढ़ाना शुरू किया। लोग उसके बर्गर की तारीफ करने लगे और ज्यादा से ज्यादा लोग उसके रेस्टोरेंट में आने लगे। स्टार्ट में तो वह हर कस्टमर के पास जाता था और उनका फीडबैक लेता था और उनसे अच्छे से बात करता था, बट जैसे जैसे रेस्टोरेंट में भीड़ होना स्टार्ट हुई उसका वर्कलोड बढ़ता चला गया। जहां वह पहले बारह घंटे काम करता था तो अब उसको उसकी जगह सोलह घंटे काम करना पड़ रहा था और अब वह हर कस्टमर पर अच्छे से ध्यान भी नहीं दे पा रहा था। तो उसने एक एम्प्लॉय को हायर करने का सोचा जिससे कि उसका जो वर्कलोड है वो कम हो सके। लेकिन उसने जिस आदमी को हायर किया था वो आदमी ढंग से काम नहीं कर रहा था, वो लोगों की सुनता नहीं था और उस आदमी के बनाए हुए बर्गर का टेस्ट भी बहुत ही खराब था, तो लोगों की शिकायतें आने लगी। तो डेविड को बहुत ही गुस्सा आया और उसने उस आदमी को काम से निकाल दिया। और डेविड ने सोचा कि यह काम मुझसे बेहतर कोई और नहीं कर सकता है और वो वापस से अकेले काम करने लग गया। बट वापस से ही वो अकेले सब कुछ संभालने की वजह से डेविड रेस्टोरेंट की साफ सफाई और कस्टमर सर्विस पर ध्यान नहीं दे पा रहा था। तो उसने एक और आदमी को हायर करने का सोचा। उसे लगा कि इस बार थोड़े एक्सपीरियंस इंसान को हायर करना पड़ेगा, अब चाहे उसे ज्यादा पैसे ही क्यों ना देने पड़े। तो उसने अब एक एक्सपीरियंस पर्सन को हायर किया और इस बार किस्मत से वो आदमी एक अच्छा एम्प्लॉय निकला और वो अच्छे से सारे काम संभाल रहा था। फिर BUSINESS और भी ग्रो होते जा रहा था। तो डेविड ने अकाउंट संभालने के लिए एक अकाउंटेंट को हायर किया और मार्केटिंग के लिए एक मार्केटिंग वाले बंदे को हायर किया। अब इस तरह उसके सारे काम तो अब उसके एम्प्लॉय संभाल रहे थे, बट उसके एक्सपेंसेस बढ़ते चले गए। उन लोगों को सैलरी देना, रेस्टोरेंट के खर्चे, लाइट पानी का बिल, ये सब बढ़ता चला गया, ऊपर से बैंक का लोन। तो अब उसका BUSINESS प्रॉफिट तो छोड़ो, लॉस में जाना स्टार्ट हो गया और मजबूरन डेविड को अपना BUSINESS बंद ही करना पड़ा।
अब ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि डेविड को लगा कि वो एक अच्छा टेस्टी बर्गर बना सकता है तो एक अच्छा BUSINESS भी संभाल सकता है। और यहीं पर मैक्सिमम लोग फेल हो जाते हैं क्योंकि लोगों को लगता है कि वो एक अच्छे टेक्नीशियन है तो वो एक अच्छा बिजनेसमैन भी बन सकते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। और यही आता है हमारा इस बुक का पहला lesson, the entrepreneurial myth. Author ने इस भ्रम को दी एंटरप्रेन्योरियल मिथ का नाम दिया है क्योंकि जो लोग दूसरे लोगों के लिए जॉब करते हैं, जैसे कोई शेफ हो, हेयर ड्रेसर हो, सॉफ्टवेयर इंजीनियर हो या फिर कोई इलेक्ट्रिशियन हो, वो एक अच्छे टेक्नीशियन तो हो सकते हैं बट एक अच्छे बिजनेसमैन हो ये जरूरी नहीं है, क्योंकि लोगों का मानना यही है कि उन्हें कोई काम आता है तो उससे रिलेटेड वो BUSINESS भी ओपन कर सकते हैं। जैसे जब कोई हेयर ड्रेसर किसी दूसरे के लिए जॉब करके बाल तो अच्छे काटता है, लोग उसके काम की तारीफ भी करते हैं, तो उसे भी लगने लगता है कि जब लोग मेरा काम पसंद कर रहे हैं तो मैं खुद का सैलून ही क्यों ना खोल लूं। और जब वो ऐसा करता है और खुद का सैलून खोल लेता है तो उसे सारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है, क्योंकि उस वक्त वह उन चीजों पर ध्यान नहीं दे रहा था कि उसे एक सैलून लेना पड़ेगा, उसका रेंट देना पड़ेगा, अच्छे स्किलफुल लोगों को हायर करना पड़ेगा। पहले ये सारे झंझट नहीं थे, लेकिन एक सैलून ओपन करने के बाद उसे यह सब चीजों का सामना करना पड़ता है। इसलिए लोग जोश जोश में तो BUSINESS ओपन कर लेते हैं बट वो फ्यूचर के बारे में नहीं सोचते हैं कि उन्हें कैसे सिस्टम को बिल्ड करना है, क्योंकि वो खुद तो अच्छे से काम कर रहे होते हैं बट वो जिन लोगों को हायर करते हैं वो लोग काम करने में इतने अच्छे होते नहीं है और इसी वजह से उन्हें लगता है कि ये काम उनसे बेहतर और कोई नहीं कर सकता है। और जहाँ पर वो पहले 8 से 10 घंटे काम कर रहे थे और अब उन्हें 14 से 16 घंटे काम करना पड़ रहा होता है। इसलिए इस बुक के ऑथर एक फेमस कोट बोलते हैं जो कि इस पूरे बुक का मोटो भी है, और वह है, if your business depends on you, you don't own a business, you have a job and it's the worst job in the world. Lesson number 2, the entrepreneur, the manager and the technician. Michael Gerber इस बुक में बोलते हैं कि किसी भी BUSINESS को सक्सेसफुल बनाने के लिए उसमें तीन लोगों का होना बेहद ही जरूरी है। वह है the entrepreneur, the manager and the technician. Entrepreneur वो होता है जो फ्यूचर में जीता है, नए नए आइडियाज लाता है, इनोवेशन पर ध्यान देता है और वह एक विजनरी होता है। मैनेजर एक प्रैक्टिकल इंसान होता है जो पास्ट को ध्यान में रखते हुए एक्शन लेता है और चीजों को मैनेज करता है। वो एम्प्लॉय से लेकर प्रोडक्ट तक सबका ध्यान रखता है। और एक टेक्नीशियन वो होता है जो प्रेजेंट में जीता है और सारे टेक्निकल काम करता है। जैसे डेविड के केस में डेविड एक टेक्निकल इंसान था, उसे टेस्टी बर्गर कैसे बनाना ये काम आता था। और एक अच्छा सक्सेसफुल BUSINESS रन करने के लिए इन तीन लोगों की जरूरत होती है या फिर कोई एक ऐसा इंसान जिसमें तीनों क्वालिटी हो। बट ऑथर बोलते हैं कि मैक्सिमम BUSINESS इसलिए फेल हो जाते हैं क्योंकि उनके जो BUSINESS ओनर होते हैं वो 70% तो टेक्नीशियन, 20% मैनेजर और 10% एंटरप्रेन्योर होते हैं। जबकि एक अच्छे BUSINESS के लिए इन तीनों का रोल बराबर होना चाहिए। जो व्यक्ति एक काम कर रहा है उसमें यह तीनों क्वालिटी बराबर की होनी चाहिए। इसलिए अगर आपको सैंडविच अच्छे से बनाना आता है तो मतलब कि आप टेक्निकल काम तो अच्छे से कर रहे हो, तो इसका मतलब यह नहीं कि आप एक अच्छा BUSINESS भी चला सकते हो। Lesson number 3, three stages of business. Author के अकॉर्डिंग किसी भी BUSINESS की 3 स्टेजेस होती हैं। पहला इन्फेंसी स्टेज। इस स्टेज में आपका BUSINESS छोटे बच्चे की तरह होता है जिसमें BUSINESS के सारे काम आप खुद ही हैंडल करते हो। जैसे बर्गर बनाने से लेकर रेस्टोरेंट की साफ सफाई तक सारे काम आप खुद ही देखते हो। तो जब BUSINESS बड़ा होने लगता है तो आपके ऊपर काम का बर्डन भी होने लगता है और जो आप पहले कस्टमर से फीडबैक लेते थे और सारे काम खुद करते थे, अब आप उन पर अच्छे से ध्यान नहीं दे पाते और आपका कस्टमर सेटिस्फेक्शन कम होने लगता है, कस्टमर शिकायत करना स्टार्ट कर देते हैं। तब यहाँ पर BUSINESS ओनर को समझ में आने लग जाता है कि वो सारे काम खुद नहीं कर सकता है, उन्हें किसी को हायर करना ही पड़ेगा उनका हाथ बटाने के लिए। तो अब उनका BUSINESS दूसरी स्टेज में चला जाता है जिसे एडोलेसेंस स्टेज बोलते हैं, जिसमें मालिक अब सारे काम खुद नहीं करता है और वो अपना काम डेलीगेट करना स्टार्ट कर देता है। बट कभी कभी प्रॉब्लम ये होती है कि उन्हें एक अच्छा एम्प्लॉय नहीं मिल पाता है जो उनके जैसा काम कर सके और कस्टमर अब शिकायत करने लगते हैं कि हमें पहले जैसे बर्गर नहीं मिल रहे हैं। तो अब BUSINESS ओनर अगर सोचे कि मेरे अलावा कोई और ये दूसरा काम नहीं कर सकता है तो वो एम्प्लॉय को वापस से हटा देता है और खुद वापस से अकेला सारा ही काम संभालने लग जाता है। तो उसका BUSINESS वापस से इन्फेंसी स्टेज में आ जाता है। बट जो BUSINESS ओनर एडोलेसेंस स्टेज को पार कर लेते हैं वो तीसरी स्टेज पर आ जाते हैं जिसे मैच्योरिटी स्टेज बोलते हैं। और ये एक ऐसी स्टेज होती है जिसमें BUSINESS बिना BUSINESS ओनर के प्रेजेंट के भी चलता रहता है, क्योंकि अब उन्होंने एक सिस्टम क्रिएट कर चुका होता है और उनका BUSINESS ग्रो होने लग जाता है। अब खुद ओनर को बैठकर सारा काम नहीं करना पड़ता है। तो अब BUSINESS ओनर के पास ज्यादा टाइम होता है और जिसके लिए उसने अपना BUSINESS स्टार्ट किया था। अब वो चाहे तो पूरी दुनिया ट्रेवल कर सकता है, तब भी पीछे से उसका BUSINESS चलता रहेगा और ग्रो होता रहेगा। बट अगर आपको इस लेवल पर अपना BUSINESS लाना है तो आपको आपका BUSINESS सिस्टम डिपेंडेंट BUSINESS में कन्वर्ट करना होगा। तो अब आता है इस बुक का सबसे important lesson, lesson number four, system dependent business. System dependent business के सबसे अच्छे एग्जाम्पल है मैकडोनल्ड्स और स्टारबक्स। स्टारबक्स के आज दुनिया भर में बत्तीस हजार से भी ज्यादा आउटलेट हैं और आप दुनिया के किसी भी स्टारबक्स में चले जाओ आपको कॉफी का टेस्ट बिल्कुल एक जैसा ही मिलेगा। ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए क्योंकि उन्होंने अपना BUSINESS एक सिस्टम डिपेंडेंट BUSINESS बनाया है जिसमें कि कोई भी इंसान उस सिस्टम को सीख कर कुछ ही दिनों में वैसी कॉफी बनाना सीख सकता है और स्टारबक्स के सारे एम्प्लॉय अच्छे से उस सारे सिस्टम को फॉलो करते हैं और हमें हर जगह एक जैसी कॉफी मिलती है। अब चाहे आप इंडिया में हो या फिर अमेरिका में, उनके सारे आउटलेट कुछ इस तरह बने हुए हैं कि अगर आप उनके सामने से गुजरोगे तो उनके कॉफी की खुशबू से आप उनकी ओर खींचे चले आते हो और कॉफी पिए बिना नहीं रह पाते हो। और स्टारबक्स के हर स्टोर में आपको फ्री वाईफाई मिलता है क्योंकि उनका मेन मोटो था कि उन्होंने अपने स्टोर को इस तरह बनाया है कि लोग उसमें आकर काम कर सके और साथ ही साथ कॉफी भी इंजॉय कर सके। और एक और इंटरेस्टिंग चीज, स्टारबक्स की कॉफी के कप्स जिन पर वो लोग आपका नाम लिखते हैं और यह चीज लोगों को काफी पसंद आती है। तो सारे स्टारबक्स के स्टोर एक ही सिस्टम को फॉलो करते हैं जिससे कि एक कॉलेज का स्टूडेंट भी आकर उनके सिस्टम को कुछ ही हफ्तों में समझकर उनके स्टोर में काम करना स्टार्ट कर सकता है। क्योंकि अगर आपका BUSINESS पीपल डिपेंडेंट होगा तो जब लोग उसे छोड़कर चले जाएंगे तो फिर उनका काम कौन संभालेगा। इसलिए most of the business survive नहीं कर पाते हैं। इसलिए अपने BUSINESS को पीपल डिपेंडेंट नहीं जबकि सिस्टम डिपेंडेंट बनाना सीखो। Lesson number five, work on your business not in your business. लोग BUSINESS इसलिए स्टार्ट करना चाहते हैं क्योंकि वो चाहते हैं कि BUSINESS स्टार्ट करने के बाद उनके पास खुद के लिए टाइम हो जो उनकी खुद की जॉब में उन्हें नहीं मिल रहा था और जिससे वो अपनी लाइफ को एंजॉय कर सकें। लेकिन वो लोग सबसे बड़ी गलती यह करते हैं कि वो BUSINESS तो स्टार्ट कर देते हैं बट उनका BUSINESS पूरी तरीके से उन्हीं पर डिपेंडेंट हो जाता है। उन्हें सारा काम खुद ही देखना होता है और जहां उन्हें जॉब में सैटरडे संडे तो छुट्टी मिलती थी बट यहाँ तो उन्हें अब छुट्टियों में भी काम करना पड़ रहा होता है और वह लोग और भी ज्यादा फ्रस्ट्रेट होने लग जाते हैं। इसलिए इस बुक के ऑथर बोलते हैं कि you should work on your business not in your business. हमें अपने आप को अपने BUSINESS से दूर रखना है, हमें ऐसा सिस्टम क्रिएट करना है कि अगर हम वहां पर हो भी नहीं तब भी हमारे बिना हमारा BUSINESS अच्छे से चलता रहे, हमें वहां पर बैठकर सारी चीजों को मॉनिटर करने की जरूरत ना पड़े और आपके द्वारा हायर किए गए लोग भी सारे डिसीजन खुद ले सके और आप फ्री होकर अपनी पूरी लाइफ को एंजॉय कर सकें। तो दोस्तों ये थे पांच अमेजिंग लेसन इस बुक से। सो आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो इसे LIKE करें और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक इसे शेयर करें और हमारे चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें। और अगर आप किसी भी बुक या टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा, मैं उस पर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।